क्या क्या नाम है आपका?
मुस्तफ़ा अंसारी।
क्या मतलब कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लग रहा है ये।
हम्म
लोग भी आएंगे देखने के लिए दूर दूर से।
हम्म और क्या क्या मतलब यहाँ की जो इनकी टीम है उनको आप क्या कहना चाहते हैं ऐसा पंडाल बनाने के लिए?
उन लोगों को शाबाशी दिया जाएगा, इनाम दिया जाएगा उन लोगों को।
हम्म और कुछ?
और सब अच्छा ही लग रहा है देखने में।
दस के नीचे ही है, ऊपर नहीं जा रहा है।
दस लाख के नीचे ही इस पंडाल की लागत हो रही है, लेकिन अपने आप में ये एक अजूबा ही है और इस अजूबे को अंजाम दे रहे हैं यहाँ के सभासद रत्नाकर सिंह, जो आपके सामने मौजूद हैं। क्या कहना चाहते हैं? क्या नाम है आपका?
तरुण कुमार सिंह।
इतना भव्य तरीके से आपके गौरी बाजार टाउन में एक पंडाल बन रहा है, तो इसके बारे में आप क्या कहें?
आज तक तो कभी बना था न कभी देखा गया इस तरीके का पंडाल। जो इस बच्चों ने जो सराहनीय काम किया है, इसके लिए बच्चों को शाबाशी दिए जाए।
तो ऐसे में आप देख रहा है यहाँ की कुछ जनता है और हम हम इनसे भी बातें करेंगे। कैसा लग रहा है आपको ऐसा पंडाल गौरी बाजार में बनते हुए?
पहले ऐसा नहीं बना कभी।
पहले ऐसा कभी हम तो सुन रहे हैं कि पूरे उत्तर प्रदेश में इस तरह का कहीं पे पंडाल नहीं बन रहा है, जो चर्चा का विषय बना हुआ है।
हर चीज़ नया है, हर रूप नया है।
हम्म हर चीज़ नया है, तो जनता को यहाँ पर आना चाहिए, आना चाहिए।
आना चाहिए।
दोस्तों, हम इस समय मौजूद हैं गौरी बाजार में और गौरी बाजार में दुर्गा पूजा के उपलक्ष्य में एक दो ऐसे पंडाल बन रहे हैं जो उत्तर प्रदेश में काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है। ऐसा पंडाल जो काफ़ी अत्याधुनिक है और बहुत ही लागत लग रहा है, बताया जा रहा है दस लाख की लागत से एक पंडाल बन रहा है और दूसरा जो है पूरा सिस्टमेटिक तौर पे मतलब एक अलग रूप से वो काम करता है जो दूसरा पंडाल है। आप सामने पीछे देख सकते हैं, ये गौरी बाजार स्टेशन है, रेलवे स्टेशन है और यही इसी के प्रांगण में वो दस लाख का पंडाल तैयार किया जा रहा है। ऐसे में हम पहुंच चुके हैं उस पंडाल के करीब में और दिखाएंगे और बातें भी करेंगे उनके व्यवस्थापक गण से कि इस पंडाल में कितनी लागत लग रही है और 30 फुट की हाइट पे मूर्ति को रखा जा रहा है, वो भी क्रेन द्वारा। तो ऐसे में पूरे उत्तर प्रदेश में गौरी बाजार में जो ये दो पंडाल बन रहे हैं, चर्चा का विषय है। तो चलिए पूरे पंडाल को आपको दिखाते हैं। तो आप सामने देख सकते हैं ये उस पंडाल का फ्रंट गेट है और ग्रे इस गेट पे पेंटिंग और काफ़ी अधूरा अभी काम है, अभी काम कुछ बाकी हो रहा है। इस काम को भी पूरा कर लिया जाएगा एक से दो दिन में और फिर हम आपको लिए चलते हैं अंदर की तरफ।
तो आप सामने देख सकते हैं ये अंदर का ये ऐसे आपको स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, इस तरह से अंदर का ये ढांचा बन रहा है। और हम फिर आपको लिए चलते हैं अंदर की तरफ, कैसे इसको बनाया जा रहा है, कितनी लागत लग रही है, यहाँ के जो व्यवस्थापक गण हैं उनसे भी हम बातें करेंगे। और आप सामने देख सकते हैं बहुत ऊंचाइयों पर यहाँ से दिखता हुआ वो पंडाल जो जहाँ पर एक मेन मूर्ति रखी जाएगी और यहाँ से ये रास्ता होता हुआ वहाँ तक जाएगा। आप सामने देख सकते हैं कुछ व्यवस्थाएं यहाँ पर भी की गई हुई हैं। बाकी गर्मी के लिए काफ़ी खुला माहौल बनाकर रखा गया है और अच्छी तरह से इसको सजाया जा रहा है। अभी हम फिलहाल में यहाँ की तस्वीरें लाइव आपको दिखा रहे हैं और अभी यहाँ का काम मतलब जोरों पे चल रहा है और बताया जा रहा है। यहाँ के हम व्यवस्थापक गण से भी बात करेंगे कि कितनी लागत और कितना खर्च इसमें बैठ रहा है। यहाँ से आप देख सकते हैं इस तरह से जनता आएगी और यहाँ से घूमते हुए एक वहाँ पर भी मूर्ति रखी जाएगी और ऐसे में घूमते हुए फिर उस पंडाल, मेन पंडाल तक पहुंचेगी। और हम दिखाते हैं वहाँ की सीढ़ी की स्ट्रक्चर किस तरह से उसकी मजबूती दी गई है और कैसे बनाया गया है, हम उसको भी दिखाएंगे। आपको लाइव तस्वीरों में दिखा रहे हैं कि इस तरह से यहाँ का जो पंडाल है बनता हुआ दिख रहा है और काफ़ी लागत लग रही है। अब कितनी लागत लग रही है अब हम उनके व्यवस्थापक गण से ही पूछते हैं कि कितना खर्च हो रहा है इस गौरी बाजार पंडाल। चूँकि पूरे उत्तर प्रदेश में गौरी बाजार में दो ऐसे पंडाल बन रहे हैं जो चर्चा का विषय बना हुआ है, तो ऐसे चर्चे के विषय के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। और आ चुके हैं गौरी बाजार रेलवे स्टेशन के पीछे के प्रांगण में ये भव्य तरीके से बनता हुआ पंडाल आप सामने देख सकते हैं। ये मेन इसका आपका सीढ़ी का एंट्रेंस है, यहाँ से जनता उस छोर तक जाएगी और वहाँ पर अपना जो है मूर्ति का दर्शन करेगी। तो इसकी मजबूती क्या है, इसमें लागत क्या लग रही है, आप सामने देख सकते हैं काम जोरों पे चल रहा है। देख सकते हैं ये सीढ़ी का स्ट्रक्चर है, ये बन के अब रेडी हो रहा है और यहाँ पर जो भी इनके कारीगर हैं आ चुके भी हैं और बाहर से कारीगर भी मंगाए हुए हैं। और यहाँ से वहाँ तक का जो है ये आपको 100 मीटर से भी ज़्यादा ही होगा और इसकी दूरी में आप सामने देख सकते हैं कितनी लागत लग, लगेगी और उस मूर्ति को कैसे उस मंच पे रखा जाएगा, ये भी बहुत एक बड़ा सवाल है कि कैसे रखा जाएगा। तो ऐसे में आप सामने देख सकते हैं इधर जो ये नज़ारा आपको दिख रहा होगा ये गौरी बाजार का वही पुराना रेलवे स्टेशन है और इधर आप देख सकते हैं वही पुरानी सब्जी मंडी है जहां पे मछली मंडी और बाकी बाजार लगते थे। ऐसे में हम चल रहे हैं, आपको ऊपर का स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं किस तरह से इसको बनाया जा रहा है।
तो ऐसे में आप देख सकते हैं मेन स्ट्रक्चर यही है पंडाल का। और पंडाल में आप इधर से आइए, इधर से जरा से इधर का लोकेशन जरा दिखाइए। ऐसे में आप देख सकते हैं यहाँ से वहाँ तक पटरों और बल्लियों के सहारे इस स्ट्रक्चर को खड़ा किया गया है और यहीं पर मूर्ति को किरान द्वारा जो है यहाँ पे रखा जाएगा। काफ़ी मतलब चर्चा इस चीज़ की चल रही है पूरे देवरिया, गोरखपुर क्या पूरे यूपी में इस चीज़ की काफ़ी चर्चा है। तो ऐसे में यहाँ के ये व्यवस्थापक गण हैं और संजोग से ये गौरी बाजार टाउन के सभासद भी हैं। तो ऐसे में हम इस सभासद से ही बात करते हैं कि कैसे इस चीज़ को बनाने की मतलब इनके दिमाग में आया कि इस बार ऐसे जो है किया जाएगा। क्या नाम है आपका?
नमस्कार, मेरा नाम रत्नाकर सिंह सभासद है और मैं गौरी बाजार टाउन एरिया का सभासद हूँ, राम जानकी कॉलोनी। और ये तो अगले बार जब गुफा हम बनाए थे तो भाई भैया ने डाला था, chand biker ने, तो ठीक है भाई, हम उनको बुलाए थे कि भाई आइए, इस बार भी कुछ यूनिक बनाया गया है। तो भाई
तो ये बताइए, आप अगली बार जो लागत जो लगी थी, इस बार की लागत में कितना अंतर आ रहा है?
अंतर यही है कि दस के नीचे ही है, ऊपर नहीं जा रहा है।
हम्म, दस लाख के नीचे ही इस पंडाल की लागत हो रही है, लेकिन अपने आप में ये एक अजूबा ही है और इस अजूबे को अंजाम दे रहे हैं यहाँ के सभासद रत्नाकर सिंह, जो आपके सामने मौजूद हैं। काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इस पंडाल के लिए। हम जनता से चाहेंगे इनके पंडाल को जरूर एक बार विजिट करें और एक बार जरूर यहाँ पर आए और इनकी कार्य को सराहें और आप कमेंट में भी, हमारे वीडियो में भी इनकी सराहना कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा तरीके से इस पंडाल को भी बना रहे हैं। और अभी आगे चलते हैं, कुछ स्थानीय लोग भी हैं और यहाँ के कुछ लोगों से भी बातें जानने की कोशिश करते हैं कि उनके अंदर क्या है। आज पूरे अपने यूपी में इस इस बात की चर्चा है, ऐसा पंडाल उनके गौरी बाजार में बन रहा है, तो उनके अंदर क्या फीलिंग है, कैसा महसूस कर रहे हैं वो। बस ठीक। सामने देख सकते हैं यहाँ के कुछ स्थानीय लोग भी हैं गौरी बाजार टाउन के, और यहाँ के एक सभासद से हमने बात कराई जो यहाँ के व्यवस्थापकगण हैं और भी यहाँ पे सभासद हैं और काफ़ी जिम्मेदार व्यक्ति लोग भी हैं। इनसे जानेंगे जानेंगे कि क्या मतलब क्या चाहते, मतलब इनके अंदर ये है कि गौरी बाजार में आज पूरा यूपी मतलब इस बात में चर्चा का विषय है कि आज गौरी बाजार में दो ऐसे पंडाल बन रहे हैं जो पूरे यूपी में नहीं मतलब ऐसा पंडाल दिख रहा है। क्या क्या नाम है आपका?
मुस्तफ़ा अंसारी।
हम्म।
आपके गौरी बाजार में ऐसा भव्य तरीके से एक पंडाल बन रहा है जिसकी लागत लम समथिंग दस लाख बताई जा रही है, क्या मतलब कैसा लग रहा है आपको?
जी। अच्छा लग रहा है ये।
हम्म
लोग भी आएंगे देखने के लिए दूर दूर से।
हम्म और क्या, क्या मतलब यहाँ की जो इनकी टीम है उनको आप क्या कहना चाहते हैं ऐसा पंडाल बनाने के लिए?
हम्म। उन लोगों को अब शाबाशी दिया जाएगा, इनाम दिया जाएगा उन लोगों को।
हम्म आप क्या नाम है आपका?
सरोज कुमार सिंह।
हम्म, इतना भव्य तरीके से आपके गौरी बाजार टाउन में एक पंडाल बन रहा है, तो इसके बारे में आप क्या कहें?
आज तक न कभी बना था न कभी देखा गया इस तरीके का पंडाल जो इस बच्चों ने जो सराहनीय काम किया है, इसके लिए बच्चों को शाबाशी दिया जाएगा।
हम्म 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 तो ऐसे में आप देख रहा है यहाँ की कुछ जनता है और हम हम इनसे भी बातें करेंगे। कैसा लग रहा है आपको ऐसा पंडाल गौरी बाजार में बनते हुए?
पहले ऐसा नहीं बना कभी।
पहले ऐस- ऐसा कभी हम तो अ, सुन रहे हैं कि पूरे उत्तर प्रदेश में इस तरह का कहीं पे पंडाल नहीं बन रहा है, जो चर्चा का विषय बना हुआ है।
हर चीज़ नया है, हर लुक नया है।
हम्म हर चीज़ नया है, तो जनता को यहाँ पर आना चाहिए, आना चाहिए।
आना चाहिए।
तो ऐसे में आप देखा यहाँ पर और बाकी और तस्वीरें आपको दिखाते हैं। यहाँ से वहाँ तक जो है मूर्तियों का जो है कि सिलसिला जारी रहेगा। एक यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, यहाँ पर भी एक प्रतिमा ल- बैठेगी और ऐसे में फिर यहाँ पर भी एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, यहाँ पर भी एक प्रतिमा बैठी, मतलब अ, ब- अब स- मतलब सिस्टम बन रहा है, सब कुछ आप देख रहे हैं, तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। ऐसे में यहाँ से वहाँ तक जो है आपको स्ट्रक्चर ये दिखता हुआ नजर आएगा। और ये आप लास्ट में देख सकते हैं इधर ये निकास है पंडाल की, ये निकास है, वहाँ से इंटर होते हुए यहाँ से पब्लिक बाहर जाएगी। ऐसे में हम फिर लास्ट दिन, जिस दिन दुर्गा पूजा का मेला लगेगा, उस दिन मैं वीडियो इसका शूट करूंगा और पूरी तरह से इसकी जो सुंदरता रहेगी मैं आप दर्शकों के बीच में इसको प्रस्तुत करूंगा। हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि गौरी बाजार की ये जो अ, प्रतिमा और ये पंडाल बन रहा है पूरे भारतवर्ष में इसका नाम पहुंचे और इस गौरी बाजार का नाम पूरे अपने हिंदुस्तान में हो।